आइए जानते हैं आज की कुछ प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय खबरों को। उससे पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। एसबीआई को फटकार, चुनाव आयोग को हिदायत, जानिए इलेक्टोरल बॉन्ड्स की सुनवाई पर एससी ने क्या-क्या कहा। NDA में हुआ सीटों का बंटवारा, BJP-17, JDU-16 सीटों पर लड़ेगी चुनाव, पशुपति पारस के हाथ खाली। मायावती का इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर बयान, सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लोकतंत्र के लिए बताया जरूरी। चुनाव से पहले ईसी का बड़ा एक्शन, बंगाल के डीजीपी और यूपी, गुजरात समेत छह राज्यों के गृह सचिवों को हटाने का आदेश। यूपी के पूर्व कैबिनेट मंत्री आजम खान को सात साल की सजा, आठ लाख रुपए जुर्माना भी देना होगा। पांचवी बार राष्ट्रपति बनने के बाद क्या होगी पुतिन की रणनीति, यूएस समेत कई देश नतीजे के विरोध में क्यों? युद्ध की ओर ना बढ़े पाकिस्तान, नहीं तो अमेरिका वाला करेंगे हाल, पाक एयर स्ट्राइक पर तालिबान की खुली धमकी। सोने चांदी की कीमतों में गिरावट, जाने आज क्या है 22 कैरेट गोल्ड का रेट। जेल में कटी एलविश यादव की रात, रो रो कर मां का बुरा हाल, वायरल हो रहा पुराना वीडियो। और हार्दिक पांड्या ने मुंबई की कप्तानी पर तोड़ी चुप्पी, प्रेस कॉन्फ्रेंस में रोहित शर्मा पर किया बड़ा खुलासा। चुनावी चंदे के लिए इलेक्टोरल बॉन्ड की जानकारी साझा करने को लेकर सोमवार को सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई को कड़ी फटकार लगाई। कोर्ट ने स्टेट बैंक से अगले तीन दिनों में बॉन्ड्स के यूनिक नंबर सहित सारी जानकारी निर्वाचन आयोग से साझा करने को कहा है। आयोग को हिदायत दी गई है कि बैंक से मिली जानकारी फौरन अपनी वेबसाइट पर अपलोड कर आम जनता को सुलभ कराएं। इस मामले पर बैंक के वकील हरीश साल्वे ने कहा कि हमने आदेश को जिस तरह समझा उसी तरह से उसका पालन किया। आपके आदेश और हमारे समझने में कोई गलतफहमी हो गई होगी। हमने पूरी जानकारी तरकीब से साझा करने के लिए ही वक्त मांगा था। बिहार में लोकसभा चुनाव के लिए NDA में सीटों का बंटवारा हो गया है। चिराग पासवान की लोक जनशक्ति पार्टी पांच सीटों पर चुनाव लड़ेगी। बीजेपी के बिहार प्रभारी विनोद तावड़े ने एनडीए नेताओं के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर एनडीए गठबंधन की सभी सीटों का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि फॉर्मूले पर चर्चा हुई और एनडीए गठबंधन में शामिल सभी दलों ने इसे स्वीकार कर लिया है। जो फॉर्मूला तय हुआ है, उसके मुताबिक BJP-17 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, जबकि JDU-16 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। वहीं चिराग पासवान की पार्टी को पाँच, मांझी की पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा को एक सीट तथा उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी को एक सीट दी गई है। गौर करने वाली बात यह है कि इसमें पशुपति पारस की लोक जनशक्ति पार्टी को एक भी सीट नहीं मिली है। पारस ने कुछ दिन पहले ही बगावत के संकेत देते हुए कहा था कि उनके पास विकल्प खुले हुए हैं। बहुजन समाज पार्टी के अध्यक्ष और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर विपक्षी पार्टियों पर हमला बोला है। उन्होंने बसपा को छोड़कर अन्य राजनीतिक पार्टियों द्वारा चुनावी चंदा लेने पर आलोचना की है। मायावती ने सोमवार को कहा कि रक्षा सौदों आदि में भ्रष्टाचार के बाद चर्चित गुप्त चुनावी बॉन्ड पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला संविधान व लोकतंत्र की रक्षा के लिए जरूरी है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को महत्वपूर्ण बताते हुए शीर्ष कोर्ट की तारीफ की। लोकसभा चुनाव से पहले चुनाव आयोग ने सख्त एक्शन लेते हुए छह राज्यों के गृह सचिवों को हटाने का आदेश दे दिया है। चुनाव आयोग ने जिन छह राज्यों के गृह सचिव हटाए हैं, उसमें गुजरात, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड शामिल हैं। इसके साथ ही पश्चिम बंगाल के डीजीपी को हटाने के निर्देश भी दिया गया है। बता दें कि चुनाव आयोग ने पश्चिम बंगाल के डीजीपी को 2016 में सूबे के विधानसभा चुनाव और 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान भी सक्रिय चुनाव ड्यूटी से हटा दिया था। चुनाव आयोग का कहना है, यह एक्शन चुनावों में समान अवसर सुनिश्चित कराने के लिए लिया गया है। चुनाव आयोग की इस कार्रवाई से कड़ा संदेश जाता है, लोकसभा चुनाव 2024 में सभी को समान अवसर मिलने वाले हैं। इसके साथ ही बृहमुंबई नगर आयुक्त इकबाल सिंह चहल के साथ ही अतिरिक्त आयुक्त और उपायुक्त को भी हटा दिया गया है। वहीं मिजोरम और हिमाचल प्रदेश के जीएडी सचिव को भी हटा दिया गया है। यूपी के रामपुर के चर्चित डूंगरपुर केस में सपा के वरिष्ठ नेता और पूर्व कैबिनेट मंत्री आजम खान को सात साल जेल की सजा सुनाई गई है। इसके साथ ही तीन दोषियों को पाँच पाँच साल जेल की सजा सुनाई गई है। इनमें रामपुर के पूर्व नगर पालिका अध्यक्ष अजहर अहमद खान, पूर्व क्षेत्राधिकारी आले हसन और बरकत अली शामिल हैं। 16 मार्च को रामपुर की एमपी एमएलए कोर्ट ने चारों लोगों को दोषी करार दिया था। सीतापुर जेल में बंद पूर्व कैबिनेट मंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोर्ट में पेश हुए। साल 2019 में रामपुर की डूंगरपुर बस्ती में निजी जमीन पर जबरन कब्जा करने आए आरोपियों ने जमकर हंगामा किया था। आरोप है कि वहां मौजूद घर में घुसकर लोगों से मारपीट की गई थी, पैसे और सामान लूट लिए गए थे। यूपी में बीजेपी की सरकार आने के बाद जमीन के मालिक एहतेशाम ने आजम खान सहित छह लोगों के खिलाफ केस दर्ज कराया था। सभी के खिलाफ आईपीसी की धारा चार सौ बावन, पाँच सौ चार, पाँच सौ छह और एक सौ बीसवीं के तहत केस दर्ज है। रूस में राष्ट्रपति चुनाव खत्म हो गया है और अब नतीजे भी सामने आ चुके हैं। इन नतीजों में व्लादिमीर पुतिन को एक बार फिर जीत मिली है। युद्धग्रस्त देश में हुए चुनाव पर दुनिया भर की नजरें टिकी रही। नतीजों की घोषणा होने और पांचवीं बार राष्ट्रपति बनने का रास्ता साफ होने के बाद सोमवार को पुतिन ने अपने पहले संबोधन में पश्चिमी देशों को धमकी दी। उन्होंने कहा कि रूस और अमेरिका के नेतृत्व नाटो गठबंधन में अगर संघर्ष हुआ तो इसका मतलब यह है कि यह दुनिया तीसरे विश्व युद्ध से महज एक कदम दूर होगी। टीटीपी आतंकियों के ठिकानों पर पाकिस्तानी एयरफोर्स के हवाई हमले के बाद अफगानिस्तान की तालिबान सरकार और शहबाज शरीफ सरकार के बीच हालात बहुत महत्वपूर्ण हो गया है। तालिबानी सैनिकों ने जवाबी हमले में अपनी तोपों का मुंह पाकिस्तानी सेना के कई ठिकानों की ओर कर दिया है और जोरदार गोलाबारी शुरू कर दी है। तालिबान ने माना है कि पाकिस्तान के वायुसेना ने अफगान सीमा के अंदर दो हवाई हमले किए हैं। इसमें पांच महिलाएं और तीन बच्चे मारे गए हैं। तालिबान ने इस हमले की निंदा की और चेतावनी दी कि पाकिस्तान की नई सरकार युद्ध की ओर न बढ़े, नहीं तो हमें सुपर पावर से भी लड़ने का अनुभव है। हम किसी को भी अपनी सीमा में नहीं घुसने देंगे। भारतीय सराफा बाजार में आज 18 मार्च 2024 को सोना और चांदी सस्ता हुआ है। सस्ता होने के बाद सोने की कीमत पैंसठ हजार रुपये प्रति 10 ग्राम के पार है। वहीं चांदी का भाव तिहत्तर हजार रुपये प्रति किलो से अधिक है। राष्ट्रीय स्तर पर नौ सौ निन्यानवे शुद्धता वाले 24 कैरेट के 10 ग्राम सोने की कीमत पैंसठ हजार दो सौ सत्तर है, जबकि नौ सौ निन्यानवे शुद्धता वाली चांदी की कीमत तिहत्तर हजार सात सौ बहत्तर रुपये है। India bullion and jewellers association के मुताबिक शुक्रवार की शाम को 24 कैरेट का शुद्ध सोना पैंसठ हजार पाँच सौ उनसठ रुपये प्रति 10 ग्राम, जो आज सुबह पैंसठ हजार दो सौ सत्तर रुपये पर आ गया है। इसी तरह शुद्धता के आधार पर सोना और चांदी दोनों सस्ते हुए हैं।
यूट्यूबर एलविश यादव बड़ी मुश्किल में फंस गए हैं। उन पर पार्टियों में सांपों का जहर इस्तेमाल करने का बड़ा आरोप लगाया है। वहीं उन्हें 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। बेटे को मुसीबत में देख एलविश की मां सुषमा यादव का भी बुरा हाल है। बेटे की चिंता में मां रो रो कर बेहाल हो रही है। इसका एक पुराना वीडियो वायरल हो रहा है। एलविश के खिलाफ कुछ वक्त पहले एफआईआर दर्ज कराई गई थी। इस मामले में नोएडा पुलिस ने एक्शन लेते हुए बीती शाम उन्हें गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद पूछताछ के लिए उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। इस बीच यूट्यूबर की मां का वीडियो वायरल हो रहा है, जहां बेटे की फिक्र में रोती बिलखती दिख रही है। ट्विटर पर सुषमा यादव का वीडियो पोस्ट किया गया है। इसके कैप्शन में लिखा, एलविश यादव के अरेस्ट होने के बाद उनकी मां अपने आप को संभाल नहीं पा रही है, मुझे उनके लिए बुरा लग रहा है। आईपीएल 2024 से पहले हार्दिक पांड्या को मुंबई इंडियंस का कप्तान बनाया गया था। हार्दिक ने मुंबई के नियमित कप्तान रोहित शर्मा को रिप्लेस किया था। अब हार्दिक ने टूर्नामेंट की शुरुआत से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में रोहित शर्मा के कप्तान को लेकर क्या कुछ बोले हार्दिक पांड्या। मुंबई के कप्तान हार्दिक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में टीम के पूर्व कप्तान रोहित शर्मा को लेकर कहा, रोहित शर्मा भारतीय टीम के कप्तान हैं जो मुझे मदद करता है। इस टीम ने जो भी हासिल किया है वो उनके अंदर वो उनके अंडर हासिल किया है। मैं सिर्फ आगे बढ़ता हूं। मैंने अपना पूरा करियर उनके अंडर खेला है और मैं जानता हूं कि वह हमेशा मेरे कंधे पर हाथ रखेंगे। इसके अलावा हार्दिक ने कहा, वह अपने और रोहित के बीच कुछ अजीब होने की उम्मीद नहीं कर रहे हैं।